100 days survival as a lava tiger in Minecraft hardcore world. Video को एंड तक लाजमी देखना और अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो डे 1 को मैं as a baby lava tiger spawn हुआ और तभी मैंने देखा कि मेरे आसपास आग लगी हुई थी, क्योंकि हमारे बेस पर एक आइस लायन ने अटैक किया हुआ था। वो अपने साथ अपनी पूरी आर्मी लेकर आया हुआ था और वो सभी फायर टाइगर्स को पत्थर का बना रहा था। ये देखकर मैं अपने घर वालों की मदद करने के लिए उस आइस लायन को मारने के लिए गया, लेकिन मेरे किसी भी अटैक का उस पर कोई असर नहीं हो रहा था। और तभी उसने मेरे ऊपर अटैक किया और मैं दूर जाकर गिरा। लेकिन तभी मैंने देखा कि अब मैं चारों तरफ से आइस लायन से घिरा हुआ हूं, तो मैंने वहां से भागना शुरू किया और मैं अपने छोटे साइज की वजह से वहां से बहुत दूर भी आ चुका था। इसके बाद डे 2 को भी मैं भागता जा रहा था, क्योंकि वो आइस लाइन्स मेरा पीछा ही नहीं छोड़ रहे थे और मुझे ये भी नहीं पता था कि मैंने कहाँ जाना है। मैं बस भागता चला जा रहा था और तभी भागते भागते मैं वहां पर एक जगह पर पहुंचा जहां पर मुझे एक पेंगुइन मिला। उस पेंगुइन ने कहा जल्दी से इस केव में आ जाओ, और मैं जाकर उस केव में छुप गया। तभी वहां पर वो आइस लाइन आए, लेकिन वो पेंगुइन को देखकर वहां से चले गए। इसके बाद वो पेंगुइन मेरे पास आया तो मैंने उसको thank you बोला। इसके बाद मैंने उससे पूछा कि क्या तुम जानते हो कि ये आइस लाइन्स कौन है और ये मुझे क्यों पकड़ रहे हैं? तो उसने कहा हाँ मैं जानता हूँ। तो उसने मुझे बताया कि ये आइस लाइन काफी सालों पहले एक आइस बायोम में रहा करता था और इस पूरे वर्ल्ड में सिर्फ एक ही आइस बायोम थी और उसके अंदर आइस लाइन के अलावा कोई भी क्रिएचर नहीं रहता था, जिसकी वजह से उन आइस लाइन को काफी ज्यादा मेहनत करनी पड़ती थी सिर्फ खाने के लिए। तो फिर इसी गुस्से की वजह से उसने फैसला किया कि वो इस पूरी minecraft को आइस बायोम में कन्वर्ट कर देगा ताकि वो जहां चाहें जा सकें। तो मैंने उससे पूछा कि किसी ने उसको रोकने की कोशिश नहीं की? तो उसने कहा की थी, एक मिस्टीरियस हीरो आया था, लेकिन फिर वो अचानक से गायब हो गया और उसके बाद से आइस लाइन को कोई नहीं रोक पाया। फिर इसके बाद मैंने उस पेंगुइन को कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं उस आइस लाइन को रोकूंगा और उससे अपनी फैमिली का बदला भी लूंगा। तो उसने कहा ठीक है, मैं इसमें तुम्हारी पूरी मदद करूंगा। फिर इसके बाद मैंने उस पेंगुइन से पूछा क्या मैं तुम्हारे साथ तुम्हारी इस केव में रह सकता हूँ? तो उसने कहा जरूर। फिर इसके बाद मैंने अपने लिए कुछ टूल्स बनाए और थोड़ा सा मटेरियल कलेक्ट किया और फिर मैं इस केव को डेकोरेट करने लगा। इसके बाद डे 4 को मैंने वो बेस फाइनली रेडी कर लिया था, लेकिन अब मुझे अपने बेस पर वापस जाना था ताकि मैं वहां पर जाकर देख सकूं कि मेरी फैमिली का कोई बंदा जिंदा है या नहीं। फिर मैं और वो पेंगुइन मेरे बेस की तरफ जाने लगे, लेकिन तभी चलते चलते मैं एक प्लेन्स बायोम में पहुंचा जो कि पूरी तरह से आइस में कवर्ड हुई पड़ी थी। फिर इसके बाद मुझे उस पेंगुइन ने कहा कि मैं ज्यादा नहीं चल सकता, तो मैंने उसको कहा ठीक है तुम अपने बेस पर वापस जाओ, आगे मैं अकेला ही जाऊंगा। इसके बाद डे 5 to 6 में उस प्लेन बायोम्स को एक्सप्लोर करने लगा और इसके अलावा मुझे भूख भी लग रही थी और तभी मुझे वहां पर कुछ पिग्स मिले और मैं उनको मारने ही वाला था कि तभी उनमें से एक पिग ने मुझे चिकन दिया और उसने मुझे कहा कि ये ले लो लेकिन हमें मत खाना। तो मैंने कहा ठीक है। और फिर जैसे ही मैंने वो चिकन खाया तो मैं एक अडल्ट lava tiger में कन्वर्ट हो गया और अब मेरे पास टोटल 10 हर्ट्स थे। इसके बाद डे 7 to 8 में आगे बढ़ता ही जा रहा था कि तभी मुझे वहां पर एक प्लेन्स विलेज मिला जो कि पूरी तरह से बर्फ में घिरा हुआ था।
और कुछ विलेजर्स भी अभी तक उन घरों में फंसे हुए थे और बाहर नहीं निकल पा रहे थे। तो मैं जल्दी से उस विलेज के मिड में गया और इस विलेज पर फायर रेडिएशंस डाली, जिससे वहां की सारी बर्फ पिघल गई और सभी विलेजर अपने घरों से बाहर आकर सेलिब्रेट करने लगे। फिर इसके बाद उन विलेजर्स ने आकर मुझे thank you बोला। इसके बाद उस विलेजर ने मुझे कहा कि तुम उस स्नो बीस्ट से कैसे बचे। मैंने उससे पूछा कौन सा स्नो बीस्ट, तो उसने मुझे कहा कि जिसने हमें यहाँ पर ट्रैप किया था। तो मैंने कहा कि मैंने किसी स्नो बीस्ट को नहीं देखा। तो तभी उसने मुझे कहा पीछे मुड़ो, और मैं जैसे ही पीछे मुड़ा मेरे पीछे एक स्नो बीस्ट खड़ा हुआ था जो कि काफी ज्यादा स्केरी था। इसके बाद डे 9 to 10 मेरी और उस आइस गोलम की फाइट स्टार्ट हो गई, लेकिन वो आइस गोलम काफी ज्यादा पावरफुल था और मैं अभी उसका मुकाबला नहीं कर पा रहा था, तो मुझे वहां से भागना पड़ा। लेकिन वो आइस गोलम मेरा पीछा कर रहा था। भागते भागते मैं एक केव में आ गया और उसके बाद डे 11 to 13 में उस केव के अंदर और ज्यादा जाता गया और तभी मुझे वहां पर एक लावा लेक दिखी, तो मैंने जाकर उसके अंदर छलांग लगा दी। उसके बाद वो आइस गोलम वहां पर आया, लेकिन वो उसके ज्यादा करीब नहीं आ सकता था, तो मैं जल्दी से उस लावा के अंदर नीचे चला गया। लेकिन तभी मैंने नोटिस किया कि इस लावा से मुझे पावर्स मिल रही हैं और इससे मैं काफी ज्यादा पावरफुल हो गया और अब मैं लावा बॉल्स फेंक सकता था। फिर इसके बाद मैं उस लावा से निकला और मैंने उस आइस गोलम के ऊपर अटैक कर दिया, जिसे देखकर वो आइस गोलम वहां से भागने लगा। तो फिर उस केव से बाहर निकलकर उसकी और मेरी फाइट फिर से स्टार्ट हुई और मैंने फाइनली उसको मार दिया। और उसको मारने से मुझे 5 और हर्ट्स मिल गए और मुझे एक अजीब सा टूल भी मिला था, तो मैंने उसको भी ले लिया। और फिर मैंने फिर से वो सारी बर्फ वहां पे पिघला दी। इसके बाद डे 14 to 17 मैं अपने बेस पर वापस आया और मैंने आकर उस पेंगुइन को अपने सारे एडवेंचर के बारे में बताया। इसके बाद मैंने अपनी उस केव के बाहर एक बहुत बड़ा लावा टावर बनाया और मैंने अंदर के इंटीरियर को भी और ज्यादा सेट किया। और फिर तभी इसके बाद वहां पर एक फायर लायन आ गया और उसने आकर मुझे कहा कि तुम जितने ही पावरफुल हो जाओ, ना तुम और ना ही वो fire wolf ice lion king को रोक सकते हो। और तभी उसने वहां पर एक मॉब स्पॉन किया और वो वहां से भाग गया। मैं काफी कंफ्यूज था कि ये किस फायर वुल्फ की बात कर रहा है, लेकिन तभी डे 18 से लेकर 21 तक मैंने उस मॉब से फाइट की और फिर मैंने और मेरे उस पेंगुइन फ्रेंड ने, हम दोनों ने मिलकर उस मॉब को मार दिया। इसके बाद मैंने उस पेंगुइन से पूछा कि क्या तुम फायर वुल्फ के बारे में जानते हो? तो उसने कहा हाँ मैं जानता हूँ। तो उसने मुझे बताया कि आइस लायन किंग को रोकने के लिए वो फायर वुल्फ उससे फाइट करने लगा और उन्होंने काफी देर तक फाइट की, लेकिन एंड में उस आइस लायन किंग ने उसको हरा दिया। और सब लोगों को लगता है कि वो मर चुका है, लेकिन वो अभी भी जिंदा है और वो नेदर में रहता है। इसके बाद डे 22 से लेकर 26 तक मैं फिर से इस वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने के लिए गया ताकि किसी और बायोम को रेस्क्यू कर सकूं। तो एक्सप्लोर करते करते मैं एक जगह पर पहुंचा, ये स्वाम्प बायोम था और वहां पर मुझे एक विच का हट मिला।
और तभी उस विच हट में से एक विच निकली, तो मैं उसके पास चला गया। तो उस विच ने मुझे कहा कि मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है, मेरे कुछ मैजिकल स्वैम्प एनिमल्स को उन आइस लाइन्स ने कैद कर लिया है और वो उसको ईवल आइस लाइन किंग के पास लेकर जा रहे हैं, तो क्या तुम उनको बचाकर मेरे पास वापस ला सकते हो? तो मैंने उसको कहा ठीक है, मैं तुम्हारा ये काम करूंगा। और फिर डे 27 से लेकर 29 तक मैं उन मैजिकल क्रिएचर्स को रेस्क्यू करने के लिए चला गया और फिर फाइनली मैं उन आइस लाइन्स के कैंप पर पहुंच भी गया। फिर मैंने उनके ऊपर चुपके से अटैक करने की कोशिश की, लेकिन तभी उन आइस लाइन ने मेरी हीट को फील कर लिया और तभी उन्होंने मेरे ऊपर अटैक कर दिया। तो मैंने भी उनसे फाइट की और मैंने उन सबको मार दिया। इसके बाद मैंने देखा कि वो मैजिकल क्रिएचर्स एक जगह पर कैद थे और फिर इसके बाद मैं उन मैजिकल क्रिएचर को वहां से आजाद कर रहा था, लेकिन तभी वहां पर एक और क्रिएचर आ गया। ये एक बहुत ही बड़ी लिजर्ड थी और अब मुझे इससे फाइट करनी थी। और डे 30 से लेकर 33 तक उसकी और मेरी फाइट स्टार्ट हो गई। वो लिजर्ड काफी ज्यादा पावरफुल थी और वो मुझ पर बुरी तरह से अटैक कर रही थी और मेरी हेल्थ भी काफी ज्यादा लो हो चुकी थी। और फिर तभी मैंने उसके ऊपर अपनी फायर बॉल से अटैक किया और वो जलने लगा और तभी वो फाइट के बीच में ही रुक गया और उसने मुझे कहा कि मैं काफी टाइम बाद इतना वार्म महसूस कर रहा हूँ। और तभी वो उस जायंट से एक क्यूट सी लिजर्ड में कन्वर्ट हो गया, जिसकी वजह से मुझे कुछ और हर्ट्स मिल गए और मुझे जंपिंग की पावर भी मिल गई। अब वो लिजर्ड मेरी साइड पे थी, तो मैंने उससे पूछा क्या तुम मेरे बेस पर चलोगी? तो उसने कहा ठीक है। इसके बाद डे 34 से लेकर डे 37 तक मैं और मेरी वो दोस्त लिजर्ड हम लोग अपने घर पर वापस आ रहे थे, लेकिन तभी वहां पर हमें कुछ हंटर्स मिले और उन्होंने हमारे ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया। वो लोग काफी ज्यादा थे और हमारे ऊपर अटैक कर रहे थे, लेकिन तभी वो सभी के सभी आइस में कन्वर्ट हो गए और वहां पर वो आइस लाइन किंग आ गया और उसने आकर मुझे कहा कि जब तुम इन इंसानों को ही नहीं मार सकते तो तुम मुझे क्या ही मारोगे और अब मैं तुम्हें खत्म कर दूंगा। लेकिन तभी उस लिजर्ड ने उसको कहा कि मेरे दोस्त से दूर रहो और फिर से वो उस म्यूटेंट बीस्ट में कन्वर्ट हो गई और उसने जाकर उस आइस किंग से फाइट करना शुरू कर दी। लेकिन मैं और वो लिजर्ड हम मिलकर भी उसका कुछ नहीं कर पा रहे थे, तो हमें वहां से भागना पड़ा। इसके बाद डे 38 से लेकर 41 तक हम लोग अपने घर पर भागते भागते वापस आए। फिर इसके बाद मैंने उस लिजर्ड के लिए भी वहां पर एक जगह बनाई जहां पर वो रह सके। फिर इसके बाद मैं उस लिजर्ड से बात करने लगा और मैंने उसको कहा कि आज तो हमें भागना पड़ा, लेकिन मैं उसको एक दिन जरूर हराऊंगा। तो उस लिजर्ड ने मुझे कहा कि तुम अकेले उसको नहीं हरा सकते। तो मैंने कहा कि मैं किसी को जानता हूँ जो कि मेरी हेल्प करेगा और वो है वो फायर वुल्फ। और फिर मैं कुछ डायमंड कलेक्ट करने लगा और उससे डायमंड की पिकेक्स बना के मैंने लावा को ऑब्सीडियन में कन्वर्ट किया और फिर उससे मैंने एक नेदर पोर्टल बना लिया और फिर मैंने फाइनली उसको एक्टिवेट कर दिया और मैं उसके अंदर जाने ही वाला था कि तभी वहां पर वो पेंगुइन आ गया और उसने कहा कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा। लेकिन मैंने उसको कहा कि नहीं, तुम वहां नहीं जा सकते, तुम एक पेंगुइन हो, मैं अकेला ही वहां पर जाऊंगा। और फिर मैं उस पोर्टल के अंदर चला गया और अपनी तलाश शुरू कर दी। और फिर इसके बाद लावा के अंदर से होते हुए मैं एक बायोम में पहुंचा और वहां पर मुझे कुछ पिगलिन्स मिले। तो मैंने उनसे पूछा कि क्या वो फायर वुल्फ के बारे में जानते हैं, तो उन्होंने मुझे फाइनली उस फायर वुल्फ की डायरेक्शन दी। और डे 42 से लेकर 45 तक मैंने फाइनली उस फायर वुल्फ को ढूंढ लिया। वो दूर ही एक जगह पर खड़ा हुआ था और जैसे ही उसने मुझे देखा वो वहां से भाग गया। तो मैंने उसका पीछा किया और उसके बेस पर जा पहुंचा और मैंने उसको जाकर कहा कि मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है, मुझे किसी भी हालत में उस आइस लाइन किंग को रोकना है। तो उसने कहा नहीं, मैं तुम्हारी कोई भी मदद नहीं कर सकता। और मेरे काफी मनाने पर जब वो नहीं माना तो मैंने उससे पूछा कि क्या वो मुझे ट्रेनिंग दे सकता है, तो उसने कहा हाँ, ये मैं कर सकता हूँ। और फिर उसने मुझे ट्रेनिंग देना स्टार्ट की। और फिर फाइनली सब कुछ करने के बाद उसने मुझे कहा कि तुम फोकस करो और अपने अंदर की एनर्जी को पहचानो। और मैंने जैसे ही ऐसा किया मैं तभी पहले से काफी ज्यादा बड़ा हो गया और मेरे पास और ज्यादा हर्ट्स भी आ चुके थे। और इसके अलावा मुझे एक फायर पोशन भी मिल गया था। फिर इसके बाद मैंने उसको thank you बोला और मैं वापस जा ही रहा था कि तभी मैंने देखा तो वहां पर काफी ज्यादा आइस लाइन्स थे। तो डे 46 से लेकर 49 तक मेरी और उन आइस लाइन्स की फाइट स्टार्ट हो गई। अब मैं पहले से काफी ज्यादा पावरफुल हो चुका था और अब मैंने आसानी से उन सभी आइस लाइन्स को मार दिया। लेकिन उनमें से कुछ आइस लाइन्स वहां से भागने लगे तो मैंने उनका पीछा किया, लेकिन वो आइस लाइन्स वहां से भाग गए। और फिर मैं ओवरवर्ल्ड में वापस आने लगा। इसके बाद डे 50 से लेकर 53 तक मैं उस ओवरवर्ल्ड में वापस आ चुका था। लेकिन अब मैं एक अजीब सी जगह पर था। ये जगह भी पूरी आइस से ढकी हुई थी। और तभी मैंने वहां पर देखा कि वहां पर कुछ कैक्टस क्रिएचर्स थे जो कि आइस से पूरी तरह ढके हुए थे। फिर इसके बाद मैंने उनको हीट दी जिससे वो पहले जैसे हो गए। और फिर उन्होंने मुझे कहा कि प्लीज हमारी मदद करो, हमारी क्वीन को भी इन्होंने जमा दिया है, प्लीज उनको भी ठीक कर दो। तो मैंने जाकर उस कैक्टस क्वीन को भी आजाद कर दिया। इसके बाद डे 54 से लेकर 57 तक वहां पर एक और क्रिएचर आ गया और तभी उसने मुझे एक सैंडस्टोन के ट्रैप में कैद कर दिया। और उसने मुझे कहा कि अब किसी भी वक्त वो लायन किंग यहाँ पर आता ही होगा और इस दफा वो तुम्हें नहीं छोड़ेगा। इसके बाद डे 58 से लेकर 61 तक मैं यहाँ से निकलने का कोई रास्ता ढूंढ रहा था और तभी उस कैक्टस क्वीन ने उस केज को तोड़कर मुझे वहां से आजाद कर दिया। और फिर मैंने उस गोलम के ऊपर अटैक किया। फिर हमने काफी देर तक फाइट की, लेकिन एंड में मैंने उसको हरा दिया और उसको हराते ही मुझे 5 और हर्ट्स भी मिल गए थे। फिर इसके बाद मैं उस पहले वाली कैक्टस के पास गया और मैंने उसको कहा कि क्या तुम मेरे साथ चलोगी, हम दोनों साथ में रह सकते हैं। तो उसने कहा ठीक है। लेकिन जाने से पहले मैंने इस पूरी बायोम की आइस को मेल्ट कर दिया और इसको फिर से पहले जैसा बना दिया। और डे 62 से लेकर 65 तक मैं अपने बेस पर फाइनली वापस आ गया। इसके बाद मैंने अपने बेस को नेदर के मटेरियल से अपग्रेड किया और अब ये दिखने में पहले से काफी ज्यादा अच्छा लग रहा था। गाइस आपको मेरा ये बेस कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट्स में बताना।
फिर इसके बाद डे 66 से लेकर 70 तक मैं और वो पेंगुइन एक साथ इस वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने के लिए चले गए और तभी चलते चलते हम एक बैडलैंड्स के बायोम में पहुंचे और तभी हमें वहां पर एक बेयर मिला जो कि हमें देखते ही उस केव के अंदर वापस चला गया। तो हम उस बेयर के पीछे पीछे उस केव के अंदर गए और वहां पर एक बेबी बेयर था जिसके अंदर से लाइटनिंग निकल रही थी। लेकिन तभी मैंने महसूस किया कि मुझे चक्कर आ रहे हैं और तभी मैं वहां पर बेहोश हो गया। इसके बाद डे 71 से लेकर 74 तक मैं केज में उठा और मुझे उन लाइटनिंग बेयर्स ने कैद करके रखा हुआ था। इसके बाद वो बेयर किंग मेरे पास आया और उसने कहा कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे थे। तो मैंने उसको कहा कि मैं किसी को ढूंढ रहा हूँ जो मेरी हेल्प कर सके उस आइस किंग को हराने में, क्या तुम मेरी हेल्प करोगे उस आइस किंग को हराने में? तो उसने मेरी किसी भी बात का जवाब नहीं दिया और वो वहां से चला गया। और फिर इसके बाद डे 75 से लेकर 78 तक मैं इस केज से निकलने का कोई रास्ता ढूंढ रहा था। तभी मुझे एक आइडिया आया और मैं उस बेयर को काफी ज्यादा गुस्सा दिलाने लगा, जिसकी वजह से उसने गुस्से में आकर फाइनली मेरे उस केज को तोड़ दिया और उन्होंने मेरे ऊपर अटैक कर दिया। अब मैं भी उनसे फाइट कर रहा था। वो बेयर काफी ज्यादा पावरफुल थे और मैं उनसे नहीं लड़ पा रहा था, यहाँ तक कि लिटरली मैं अब हाफ हर्ट पे आ चुका था। तो मैं जल्दी से वहां से भाग गया, लेकिन वो बेयर अभी भी हमारा पीछा कर रहा था और हमारे ऊपर लाइटनिंग फेंक रहा था। और तभी उसके एक अटैक से गलती से मेरे से वो टूल गिर गया जो कि मुझे उस आइस गोलम को मारने से मिला था। और उस बेयर ने उसको उठा लिया और उसने मुझे पूछा कि तुम्हें ये कहाँ से मिला। तो मैंने उसको बताया कि मैंने आइस गोलम को मारकर इसको हासिल किया था। फिर उस बेयर ने मुझे पता नहीं क्यों कहा कि तुम यहाँ से जा सकते हो और उसने मुझे छोड़ दिया। इसके बाद डे 79 से लेकर 82 तक मैं वहां से काफी दूर आ चुका था, लेकिन तभी मुझे वहां पर एक फ्रॉस्ट मॉब मिल गया, लेकिन वो सो रहा था। अब हमें चुपके से वहां से भागना था और हम वहां से जा ही रहे थे कि तभी उस पेंगुइन ने एक ब्लॉक तोड़ा और ऊपर से एक बहुत ही बड़ी दीवार आकर हमारे सामने गिर गई, जिससे वो फ्रॉस्ट मो उठ गया। तो मैंने उस पेंगुइन को कहा कि तुम इस फ्रॉस्ट मो को डिस्ट्रैक्ट करो, मैं कुछ करता हूँ। और डे 83 से लेकर 86 तक वो पेंगुइन उस फ्रॉस्ट मो की तरफ बढ़ा और मैंने जाकर उस फ्रॉस्ट मो के ऊपर अटैक कर दिया और फिर हम दोनों की फाइट स्टार्ट हो गई। लेकिन वो फ्रॉस्ट मो काफी ज्यादा पावरफुल था और हम उसका बिल्कुल भी मुकाबला नहीं कर पा रहे थे। तभी वो उस पेंगुइन को मारने ही वाला था कि मैंने देखा कि मेरे पास वो पोशन था जो कि मुझे अपग्रेड होने के बाद मिला था। तो मैंने वो पोशन उस पेंगुइन को दिया जिससे वो फायर पेंगुइन में कन्वर्ट हो गया और फिर हम दोनों ने मिलकर फाइनली उसको मार दिया। फिर इसके बाद मैंने उस पूरे बैडलैंड्स को फिर से पहले जैसा बना दिया और डे 87 से लेकर 90 तक हम अपने बेस पर वापस आ गए। लेकिन मैंने देखा कि वो हंटर्स मेरे बेस में खड़े थे, तो मैंने जाकर उनसे फाइट की और फिर मैंने और उस फायर पेंगुइन ने हमने मिलकर उन सबको मार दिया। लेकिन तभी मैंने नोटिस किया कि वहां पर वो हमारी लीजर्ड फ्रेंड नहीं थी, ज़रूर वो हंटर्स ही उसको आइस लायन के पास ले गए होंगे, लेकिन मैं अभी जाकर उस आइस लायन का मुकाबला नहीं कर सकता था। मुझे एक प्लान की ज़रूरत थी। फिर इसके बाद डे 91 से लेकर 93 तक मैंने अपने बेस को फिर से पहले जैसा बनाया और इसके अलावा मैंने अपने उस टावर को भी एक वोल्केनो में कन्वर्ट कर दिया। इसके बाद मैंने उस पेंगुइन को जाकर कहा कि हमें उस लिजर्ड को किसी भी हाल में बचाना होगा। तभी वो कैक्टस भी वहां पर आ गई और उसने कहा कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। तो मैंने कहा ठीक है। और फिर डे 94 से लेकर 96 तक हम उन हंटर्स के बेस पर पहुंचे। उन्होंने उस लिजर्ड को एक केज में कैद किया हुआ था। वो केज काफी ज्यादा छोटा था जिसकी वजह से वो लिजर्ड ट्रांसफॉर्म नहीं कर पा रही थी। तो तभी मैं उस हंटर से बात करने लगा और इतने में ही उस कैक्टस ने जाकर उस लिजर्ड का केज तोड़ दिया और उस लिजर्ड को आजाद कर दिया, जिससे वो फिर से ट्रांसफॉर्म हो गई। और उसने उन हंटर्स को मारना शुरू कर दिया और फिर उसने उन सभी हंटर्स को मार दिया। और फिर इसके बाद हम लोग वहां से जाने लगे। इसके बाद डे 97 से लेकर 98 तक अब हमने उस आइस लायन किंग को ढूंढना था ताकि हम उसको मार सकें। और तभी वो कैक्टस वहां से चली गई और उसने कहा कि मैं तुम्हें बाद में मिलूंगी। फिर इसके बाद हम आगे बढ़े और हमने देखा कि आइस लायन किंग की आर्मी वहां पर खड़ी हुई थी। तो हमने जाकर उसकी आर्मी से फाइट करना शुरू कर दी। हम लोग उनको मार रहे थे लेकिन वो काफी ज्यादा थे और अब वो हम पर भारी पड़ रहे थे। लेकिन तभी वहां पर एक लाइटनिंग थंडर आई और मैं समझ गया कि ये लाइटनिंग बेर ही हैं और वो हमारी हेल्प करने के लिए आए थे और उन बेर्स की हेल्प से हमने सबको मार दिया। फिर इसके बाद मैंने उस लाइटनिंग बेर से पूछा कि तुमने हमारी मदद क्यों की, तो उसने बताया कि जिसको तुमने मारा वो मेरा भाई था और उसको आइस लायन किंग ने ऐसा बनाया था, इसी वजह से अब मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा और उस आइस लायन किंग को मारूंगा। फिर इसके बाद डे 99 को हम उस आइस लायन के बेस पर पहुंच गए जो कि एक बहुत ही बड़ा आइस कैसल था, लेकिन उसके आगे एक बहुत ही बड़ा गेट बना हुआ था और मुझे नहीं पता था कि इसको कैसे खोलना है। और तभी वहां पर वो कैक्टस आ गई और उसने आकर उस गेट को खोल दिया और अब हम लोग उस कैसल के अंदर चले गए। और उसके अंदर जाकर मुझे पता लगा कि ये कैसल मेरे ही फैमिली के बेस के ऊपर बनाया हुआ है, क्योंकि वहां पर अभी भी मेरी फैमिली के स्टैचूज पड़े हुए थे। तो मैं जाकर अपनी फैमिली को आजाद करने ही वाला था कि तभी मेरे ऊपर एक ट्रैप आकर गिर गया और मेरे बाकी फ्रेंड्स भी आइस में कैद हो गए। और तभी वहां पर वो आइस लायन किंग आ गया और फिर तभी उसने आते ही मेरे उन दोनों फ्रेंड्स को मार दिया। ये देखकर मुझे काफी ज्यादा बुरा लगा। और फिर इसके बाद फाइनली डे 100 को मैं गुस्से से भरा हुआ था और तभी मैंने अपने गुस्से से आसपास की सभी जगह को मेल्ट कर दिया और अपनी फैमिली को भी पहले जैसा बना दिया और यहाँ तक कि मैंने बाहर के जंगल को भी फिर से ठीक कर दिया था। लेकिन मुझे इस बात का अफसोस था कि मैं अपने फ्रेंड्स को नहीं बचा पाया। इसके बाद मैंने फाइनली जाकर उस आइस लायन किंग के ऊपर अटैक किया। वो आइस लायन किंग काफी ज्यादा पावरफुल था, लेकिन अब मैं गुस्से से भरा हुआ था क्योंकि इसने मेरी आंखों के सामने मेरे फ्रेंड्स को मारा था और अब मैंने उसको मार मार कर फाइनली काफी ज्यादा वीक कर दिया। और अब मैंने उसके ऊपर जैसे ही फाइनल अटैक किया तो वो एक आइस कैट में कन्वर्ट हो गया और मैंने फाइनली इस वर्ल्ड को बचा लिया।
तो गाइस ये थी हमारी वीडियो। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताना। अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। और हाँ गाइस, आपको नेक्स्ट वीडियो कौन सी चाहिए मुझे नीचे कमेंट्स में बताना। तो चलो फिर आज की वीडियो यहीं तक, आपसे मिलूंगा इस तरह की एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।